क्या 21 सदी में इस तरह का भेदबाव होना चाहिए कि मंदिर में कौन जा सकता है, कौन नहीं? बिल्कुल नहीं. इसका कोई सवाली नहीं है. किसी खास जाती या पंद के लोगों को मंदिर में जाने की इजाज़त न देना एक अपराद है. ये हमेशा से एक अपराद रहा है और आज भी है. ये इस तरह से इतना बढ़ इसलिए गया, क्योंकि उन दिनों मंदिर निजी होते थे, अब उन्हें सार्वजनिक कर दिया गया है. लेकिन इन मंदिरों को निजी तरीके से बनाया गया था. मान लीजे कि किसी परिवार ने इसे बनाया और उन्होंने सिर्फ अपने लोगों को आने की इजाज़त दी. उसे बने अब सैकड़ो साल हो गए और अब सब लोग जा रहे हैं. पर उस परिवार के लोग अभी भी यही सोचते हैं कि सिर्फ उनका समुदाय ही इसमें जाए. इसमें भेदभाव कम और अज्ञानता ज्यादा है. कुछ जगाओं में सच में भेदभाव हो रहा है, उसे तुरंद खत्म कर देना चाहिए. फॉरण मैंने यही कहा था. देखे, किसी एक सांसद को कहीं चोड पहुँचाई गए. देश में 540 सांसद हैं. उन सब को यह मुद्दा उठाना चाहिए. उन्हें अपने अपने क्षेत्रों में जाना चाहिए और कम से कम ऐसे एक मंदर का पता लगाना चाहिए, जहां भेदभाव होता है. वहाँ उन्हें उस नियम को तोड़ना चाहिए, कि सिर्फ ये इंसान जा सकता है या वो इंसान जा सकता है. अगर सभी सांसद ऐसा करते हैं, तो संदेश स्पष्ट हो जाएगा, कि कानून ये है. ज्यादतर लोग जानते ही नहीं कि कानून है क्या. उन्हें लगता है कि वो जो कर रहे हैं, वही कानून है. लोग इस बारे में अंजान है. हाँ. महिलाओ की बारे में आप क्या कहेंगे? हाल ही में जो शनी शिंगनापुर मंदिर वाला विवाद हुआ और कही महिलाओ को आपका मत जानकर बुरा लगा मैं जानता हूँ क्योंकि उन्होंने ध्यान से पढ़ा ही नहीं आप कहना क्या चाहते थे? पहली बात तो ये है कि शनी भगवान नहीं है, ये ग्रै है शनी के आसपास आम तोर पर बहुत से तांतरिक अभ्यास किये जाते हैं ये काले जादू जैसा है ये ज्यादा तर आद्मियों के जाने की जगा भी नहीं है और औरतों के लिए बिलकुल भी नहीं ये जाने के लिए अच्छी जगा नहीं है किसी तरह बस यह मंदर प्रसिद्ध हो गया तो उन्होंने एक चौकोर जगा बना दी है जहां जाना मना है बाकी जगा आप जा सकते हैं अगर आप वहां जाने के जित करती हैं क्योंकि आपको लगता है कि यह भेदभाव है तो यह भेदभाव नहीं है लेकिन किसी दूसरे मंदर में अगर भेदभाव के कारण औरतों को रोका जा रहा है तो इसे तुरंद खत्म कर देना चाहिए तो यह केवल शनी मंदरों पर लागू होता है अभी तक मैं इस मंदर में नहीं गया हूँ मैंने यह पहले ही कहा था मैंने यह मंदर नहीं देखा है तो मैं इस पर कोई टिपणी नहीं करना चाहता लेकिन मैं शनी मंदरों के बारे में जानता हूँ जहां तांत्रिक गतिविधिया हो रही है यह एक महिला के जाने के लिए अच्छी जगा नहीं है शबरी मला के बारे में क्या? देखिए, यह मंदर पहाडों के उपर है पुराने जमाने में महिलाओं को पहाडी मंदरों में न जाने की सलाह दी जाती थी उन्हें वहाँ न जाने की सलाह देने की एक वज़ा है आज बिचारा बाग एक बिल्ली बन गया है हमें उसे बचाना पड़ रहा है एक समय था जब बाग का मतलब था आतंक और वो इस देश में हजारों की संख्या में थे हमारा पूरा देश एक घने जंगल की तरह था पहाडी मंदिरों में उपर चड़ना ज्यादतर रात में किया जाता था अगर लोग वहाँ जाते हैं तो मासाहारी जानवर खासकर बाग और चीता वो हमेशा औरत को आदमी की अपेक्षा ज्यादा जल्दी सूंग लेते तो उन्हें लगा कि औरतों के लिए रात में पहाड पर चड़ना सुरक्षित नहीं है ये बहुत पहले होता था अब औरतों के पास कई तरह के सैनिटरी साधन है उनके पास जूते हैं, पैंट वगरा हैं, अब वो जा सकती है एक समय था जब उनके लिए उनकी अपनी सुरक्षा की दृष्टी से वहाँ जाना ठीक नहीं था खास कर शबरी मला में, आपको लगता है कि अब समय आ गया है कि मुझे लगता है कि अब दरवाजे खोलने का वक्त आ गया है लेकिन अगर कोई आउरत जाना चाहती है, तो मुझे नहीं लगता कि हमें उसे रोकना चाहिए